Hello friends, welcome to sahosoft solutions. दोस्तों, जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो में हमने प्रिजर्व वाइट स्पेस के बारे में देखा कि कैसे काम करता है, क्या होता है, इस मेटा डेटा का क्या रोल है, हमने विद प्रैक्टिकल देखा। अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार जरूर विजिट करिए। और आज आपके लिए जो वीडियो लेकर आए हैं इसमें हम ये देखेंगे कि view providers in angular 17, view provider का क्या रोल है, ये कैसा मेटा डेटा है, ये क्या करता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल्स में बात करेंगे और प्रैक्टिकल करके भी आपको दिखाएंगे। ये बहुत ही जरूरी है। देखिए, मैं आप लोगों को स्टार्टिंग से बोलते आ रहा हूँ कि कुछ ऐसे मेटा डेटा होते हैं जिनके बिना भी आप एप्लीकेशन डेवलप कर लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे मेटा डेटा होते हैं जिसको आप यूज करेंगे तो आपके एप्लीकेशन का परफॉर्मेंस इन्हांस होता है और आपका डेवलपमेंट स्किल भी डेवलप होता है। तो चलिए कैसे इसको यूज करेंगे इसमें आपको ये सब चीज़ें पता चलेगा। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अगर नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि जैसे मैं नया वीडियो डालूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए देखते हैं। देखिए, viewprovider को हम यूज करते हैं किसी भी क्लास को कंपोनेंट के अंदर यूज करने के लिए। आपको पता है कि कंपोनेंट डेकोरेटर जो है एक क्लास लेवल का डेकोरेटर है, ठीक है। तो कंपोनेंट डेकोरेटर अपने जस्ट नीचे वाले क्लास को ऑटो कॉल कर लेता है, ऑटो कॉल कर लेगा, उसके कंस्ट्रक्टर को कॉल कर देगा, क्लास को लोड कर देगा अपने आप कंपोनेंट डेकोरेटर। लेकिन कंपोनेंट डेकोरेटर के आउटसाइड जो क्लास होते हैं, जैसे आपने रूट पर कोई क्लास बना लिया या फिर उसी कंपोनेंट पर ही कोई दूसरा क्लास आपने बना रखा है जो कंपोनेंट डेकोरेटर लेवल का ना हो, तो उस क्लास को कैसे यूज करेंगे, वही चीज आपको ये बताएगा viewprovider. उस क्लास को यूज करने के लिए उस क्लास का नेम viewprovider के अंदर रखना होगा। तो कैसे वो कंपोनेंट लेवल का हो जाता है। अगर किसी क्लास को मॉड्यूल लेवल का बनाना हो, अगर मान लीजिए आगे चलकर आपको फीचर मॉड्यूल इंप्लीमेंट करना है, ठीक है, तो अगर उस क्लास को मॉड्यूल लेवल का करना होगा तो उसको कहाँ रखेंगे। इन सारी चीज़ों को हम विद प्रैक्टिकल चलिए देखते हैं। तो चलिए लिए चलता हूँ आप लोगों को प्रोजेक्ट के अंदर, आपको अच्छे से समझाता हूँ कि viewprovider कैसे यूज करते हैं। तो देखिए, ये वही प्रोजेक्ट है जहाँ पर हम पिछले वीडियो में प्रैक्टिकल कर रहे थे। तो इसको मैं इसमें जो भी चीज़ें हम एक बार बहुत सारा कोड हमने करके देखा था, इन सबको हम कमेंट कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। बहुत सारा कोड हो गया, इसको हमने डिलीट कर दिया। इन सबको मैं चलिए डिलीट करता हूँ, ठीक है, इन सबको डिलीट करता हूँ, इसे कोई ज़रूरत नहीं है, इसको भी डिलीट करता हूँ। बिल्कुल रिफ्रेश हो गया। अब हमारे पास केवल रिफ्रेश हो गया पेज और केवल ये दो चीज़। इसको एम्प्लॉय कंपोनेंट को भी मैं तो फिलहाल हटा देता हूँ, ठीक है, इसको भी मैं हटा देता हूँ, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पर इसको मैंने कमेंट हटाया, इसको भी हटाया, इसको भी हटाया, ठीक है। और यहाँ पर देखिए टीएस फाइल पर जैसे ही आप चलेंगे तो टीएस फाइल पर आने के बाद आप देखेंगे कि ये जो क्लास है, ये क्लास है कंपोनेंट डेकोरेटर का है, मतलब कंपोनेंट डेकोरेटर लेवल क्लास है, क्योंकि इस डेकोरेटर के जस्ट नीचे है, मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता रखा है, ठीक है। तो ये क्लास अपने आप कॉल हो जाएगा, जैसे ही डेकोरेटर लोड होगा अपने क्लास को लोड कर देगा। लेकिन इसके बाहर कोई क्लास अगर बनाते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पर कोई क्लास बना दिया क्लास ABC, ठीक है, और इसके अंदर मैंने कोई कंस्ट्रक्टर कर ले लिया, ठीक है, और इसके अंदर मैंने लिख दिया console.log, और इसको मैं कॉपी करके यहाँ डालता हूँ ABC constructor called, ठीक है। तो ये देखिए कंस्ट्रक्टर अपने आप कॉल नहीं होगा, ठीक है। ये जो कंस्ट्रक्टर था यहाँ पर जो अगर हम कंस्ट्रक्टर लिख रहे थे, ये कंस्ट्रक्टर, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिख दिया console.log, और यहाँ पर मैंने लिख दिया, देखिए ये मैंने आप लोगों को बताया था, और यहाँ पर मैंने लिख दिया कंपोनेंट कंस्ट्रक्टर कॉल्ड, ठीक है। ये कंस्ट्रक्टर अपने आप कॉल हो जाएगा क्योंकि डेकोरेटर लोड कर देगा, ठीक है। इस क्लास का कंस्ट्रक्टर या लोड तभी होगा जब इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा। इस क्लास का कंस्ट्रक्टर अपने आप लोड हो जाएगा without the creating the object due to this decorator, लेकिन ये कंस्ट्रक्टर अपने आप कॉल नहीं होगा। देखिए अगर मैं ब्राउजर पर ले चलता हूँ और यहाँ पर देखिए व्यू सोर्स नहीं, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट एलिमेंट, और कंसोल के अंदर देखेंगे तो कंपोनेंट कंस्ट्रक्टर कॉल हो रहा है, लेकिन एबीसी कंस्ट्रक्टर कॉल नहीं हो रहा है। अगर हमें इसको यूज करना है तो हमें इसका ऑब्जेक्ट बनाना होगा एबीसी का, और ऑब्जेक्ट अगर हम बनाते हैं, यहाँ पर लिखते हैं प्राइवेट और अंडरस्कोर एबीसी और एबीसी मैंने लिखा, तो जैसे ही ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो ये अब इसका ऑब्जेक्ट बन गया, लेकिन ये यूज नहीं करने देगा, बोलेगा कि इसका कोई प्रोवाइडर नहीं है। देखिए चलेंगे ब्राउजर, यहाँ पर भी एरर आ गया, देखिए बताएगा कि नो प्रोवाइडर फॉर एबीसी, और ब्राउजर पर आप जाएंगे तो यहाँ पर भी बताएगा कि नो प्रोवाइडर फॉर एबीसी, ठीक है। तो अब आपको प्रोवाइडर देना होगा, तो प्रोवाइडर हम कहाँ दें, ठीक है, तो इसके लिए आप यहाँ पर यूज करेंगे, इसी की बात कर रहा था। यहाँ लिखेंगे व्यू प्रोवाइडर्स कॉलन और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आप एबीसी लिख देंगे, ठीक है, और सेव करेंगे। सेव करने के बाद आपका ये सेव हो जाएगा, और सेव होते ही ब्राउजर पर आप देखेंगे तो आपको दिख जाएगा एबीसी कंस्ट्रक्टर कॉल, ठीक है। तो मतलब ये कंस्ट्रक्टर आपने कॉल कर लिया, मतलब इसका ऑब्जेक्ट अब बन चुका है। अब इसके अंदर कुछ भी मेथड आप लिखते हैं, जैसे मान लीजिए हमने शो लिखा तो ये मेथड भी एक्सेस होने लगेगा, ठीक है। और यहाँ पर जैसे मान लीजिए हमने कंसोल लिख दिया, console.log, और इसके अंदर मैंने डाल दिया क्या, हेलो वर्ल्ड, ठीक है। अब देखिए इसके ऑब्जेक्ट से मैं इसको एक्सेस कर सकता हूँ, इसको कमेंट कर दीजिए, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। और मैं लिख दिया _abc.show, ये एक्सेस हो जाएगा। सेव करिए, अब एक्सेस ये हो जाएगा। देखिए यहाँ पर भी हेलो वर्ल्ड दिखा दिया, और यहाँ पर भी आएंगे तो कंसोल के अंदर आपको यहाँ पर हेलो वर्ल्ड दिख जाएगा, ठीक है। अब अगेन ये तो हो गया आपका क्या, ये हो गया आपका कि यहीं पर आपने क्लास बना लिया। अगर आप रूट पर क्लास बनाते हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए ये क्लास है EMP class, या फिर मैं दोबारा कोई क्लास बनाता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ ng generate class, और क्लास का नाम दे देता हूँ मैं स्टूडेंट, या फिर अपने मैं दे देता हूँ बुक, बुक नेम से कोई क्लास बनाता हूँ, इंटर हिट, ठीक है। तो अब इस क्लास को भी अगर एक्सेस करना है, जैसे मान लीजिए कि बुक क्लास बन गया यहाँ पर, और यहाँ पर आते हैं बुक क्लास के अंदर, इसके अंदर भी कोई कंस्ट्रक्टर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर लिखता हूँ console.log, और इसको कंस्ट्रक्टर को मैं यहाँ पर डालता हूँ कि ये कॉल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इसका भी ऑब्जेक्ट जैसे ही बनाएंगे तभी कॉल होगा, ठीक है, बिना कंस्ट्रक्टर के कॉल नहीं होगा। ये भी कंस्ट्रक्टर अब जब ऑब्जेक्ट बनाएंगे तभी होगा। यहाँ पर लिखता हूँ बुक कंस्ट्रक्टर, ठीक है। अब इसका भी ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तभी चलेगा। जैसे दिखाता हूँ आप लोगों को, देखिए बुक कंस्ट्रक्टर कॉल नहीं हो रहा है, ठीक है। इसका भी ऑब्जेक्ट मैं यहाँ पर बनाऊंगा, और ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तो अगेन मुझे क्या देना पड़ेगा, यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा प्राइवेट और अंडरस्कोर बुक, इसको छोटा कर लेता हूँ, बुक कॉलन बुक, ठीक है। और इसको मैं क्या कर दूंगा, इंपोर्ट कर दूंगा, इंपोर्ट कर दिया, सेव किया। अब देखिए अब फिर एरर आएगा, अब चलेंगे तो देखिए एरर आ गया है कि इसका प्रोवाइडर दो, no provider for book. Again हमें यहाँ पर प्रोवाइडर देना पड़ेगा, कॉमा लगाकर लिखना पड़ेगा बुक, ठीक है। अब फिर से ये चल जाएगा, देखिए अब ये तुरंत क्या हो जाएगा, चलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब ब्राउजर पर आप चलेंगे तो बुक कंस्ट्रक्टर कॉल भी आपको रिफ्रेश होगा, रिफ्रेश होने के बाद बुक कंस्ट्रक्टर कॉल भी आपको दिखा देगा। यहाँ पर आएगा कि बुक कंस्ट्रक्टर कॉल, देखिए बुक कंस्ट्रक्टर कॉल हो गया। तो ये हो गया आपका कि मतलब कि यह आउटसाइड the decorator जो भी क्लास बनाएंगे उसके लिए आपको viewprovider के अंदर उसका नेम रखेंगे। तो ये जो क्लास हुआ viewprovider का रखने के चलते ये इसी कंपोनेंट लेवल का क्लास हो गया। ये भी यहाँ पर भी एक ध्यान देने वाली बात है, इस कंपोनेंट लेवल का ये क्लास हो चुका है। अब दूसरे कंपोनेंट के अंदर इस क्लास को यूज करना होगा तो अगेन वहां पर भी viewprovider के अंदर रखना होगा। आगे आप लोग को जब फीचर मॉड्यूल पढ़ाऊंगा तो एक मॉड्यूल जब बनाऊंगा मैं, तो अगर मॉड्यूल के अंदर प्रोवाइडर के अंदर इस क्लास का नेम रख दूंगा तो उस मॉड्यूल के अंदर जितने भी कंपोनेंट होंगे वो सारे कंपोनेंट उस क्लास को एक्सेस करने लगेंगे।
ये बेनिफिट वहां पर हो जाएगा। लेकिन वो मॉड्यूल के साथ ही लोड होने लगेगा, ये वहां पर डिसएडवांटेज हो जाएगा। और ये क्या होगा, कंपोनेंट पर यूजर आएगा तब ये क्लास लोड होगा। देखिए कितना लोडिंग और अनलोडिंग का इशू आ रहा है। मतलब कहने का ये हो गया कि अगर आपको परफॉर्मेंस पर ध्यान देना है कि अगर कोई क्लास हमारा यूजर उस कंपोनेंट पर जाए तभी लोड हो, तो हम यहाँ पर viewprovider के अंदर रखेंगे। अगर आपके पास प्रॉपर नॉलेज है तो यही करेंगे, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमें उस क्लास को बहुत सारे जगह यूज करना है तो बार बार क्यों viewprovider के अंदर रजिस्टर करूं, मैं एक मॉड्यूल बनाकर उसके अंदर उसको रजिस्टर करता हूं प्रोवाइडर के अंदर, तो उसको मॉड्यूल के अंदर जितने भी कंपोनेंट होंगे तो सबके यहाँ लोड होने लगेगा अपने आप, उसको हमें बार बार viewprovider देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर ध्यान देना होगा कि बहुत सारा जगह यूज करना हो, मॉड्यूल के लोड होते हैं उसकी जरूरत हो तभी वहाँ पर करिएगा। ऐसा ना कि हमें एक दो स्पेसिफिक कंपोनेंट के अंदर यूज करना हो और हमने उसको मॉड्यूल के अंदर रजिस्टर कर दिया है, तो मॉड्यूल के साथ ही लोड हो जाएगा। जिस भी क्लास का इंपोर्ट जहां पर मिलता है वहीं पर लोड होता है। अब देखिए इंपोर्ट यहाँ पर मिल गया, अगर मॉड्यूल के अंदर रजिस्टर कर देंगे तो इसका इंपोर्ट मॉड्यूल के अंदर मिलने लगेगा, तो वहीं पर मॉड्यूल के साथ लोड हो जाएगा। ये सारी चीज़ें आप लोग को छोटी छोटी चीज़ें माइंड में रखना होगा, तभी एक आप अच्छा डेवलपर बन पाएंगे। तो I hope कि आप लोग को समझ में आ गया होगा कि viewprovider का क्या कंसेप्ट होता है। फिर भी आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिए, हम आपके कमेंट का रिप्लाई करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much.